हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y21t Android mobile phone में आप जो है lock screen poster setting को अपना इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये lock screen poster setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन सेटिंग का, इसे सेलेक्ट करना है। अब lock screen poster के इस ऑप्शन पर आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब lock screen poster wallpaper का ये ऑप्शन आ जाएगा, इसके सामने वाले बटन को टैप करके इसे ऑन करना है, ठीक है। इसे ऑन करने से पहले मैं आपको कुछ बातें यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए, जब भी हम अपने मोबाइल फ़ोन की लॉक स्क्रीन पर होते हैं यहाँ पे, ठीक है, अगर हम इस तरीके से लेफ्ट में या राइट में ऐसे करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ भी शो नहीं होता है, ठीक है। आपको करना क्या है, इस सेटिंग को आपको ना ऑन करना है, ठीक है। तो ये बटन को ऑन कर लीजिए, ब्लू कलर में बटन ऑन हो जाएगा ना। अब देखिए सेटिंग इनेबल होने के बाद कैसे काम करती है। यहाँ पर आप अपने मोबाइल फ़ोन की जब भी लॉक स्क्रीन पर होंगे ना, तो आप लेफ्ट में करेंगे ऐसे, तो आपके इस तरीके से ना ये लॉक स्क्रीन के पोस्टर आपको दिखाई देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना ये सेटिंग इस तरीके से काम करती है, ठीक है। अब अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन की लॉक स्क्रीन पर वापस जाना है तो आपको इसे ये जो एरो का बटन दे रखा है ऊपर में, इसे आपको एक बार दबाना है, तो आप अपने मोबाइल फ़ोन की लॉक स्क्रीन पर आ जाएंगे। यहाँ पर आप जो अपने फ़ोन को अनलॉक कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है ना lock screen poster setting enable करने के बाद इस तरीके से काम करती है आपके मोबाइल फ़ोन में। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूं आपके मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज फिर से ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है lock screen poster, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है यहाँ पर आपको पूरा टाइप करना है इस तरीके से, lock screen poster. तो आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे सेलेक्ट करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाता है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है सेटिंग को ढूंढने का।